जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो सेक्शन में हम बात करने वाले हैं दोस्तों pre DElEd pre BEd exam result आने के बाद कैंडिडेट का counseling किस तरीके से होता है, उनका अलॉटमेंट किस तरीके से मिलता है और उसको एडमिशन लेने तक की प्रक्रिया को समझने की कोशिश करने वाले हैं इस वीडियो में। इसके लिए दोस्तों बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि counseling प्रक्रिया को समझाइए कि किस तरीके से डीएलएड बीएड का जो है counseling होता है। तो दोस्तों यह जो वीडियो है ना सिर्फ डीएलएड वालों के लिए नहीं है और ना ही सिर्फ बीएड वालों के लिए नहीं है, और जो अभी एग्ज़ाम अभी हाल ही में होने वाला है बीएससी बीएड और बीए बीएड है ना, तो उन सभी कैंडिडेट के लिए भी यही प्रोसेस रहता है। अब चूँकि जो है दोस्तों अगर जो स्टूडेंट आपको पता होगा कि जिन्होंने अपना रिजल्ट नहीं देखा है तो सी जी व्यापम के ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके देख सकते हैं। ये वाला जो वीडियो मैंने बताया है कि रिजल्ट आ चुका है, इस पर के वीडियो के नीचे में डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, डायरेक्ट आप जो है वहाँ पर जा करके अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि counseling प्रक्रिया किस तरीके से होती है। दोस्तों रिजल्ट आने के पश्चात जो है पूरी तरीके से सी जी व्यापम का जो रोल है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है। ठीक है, क्योंकि जो है सी जी व्यापम अपना पूरा डेटाबेस किसको किसको सौंप देता है, पूरी तरीके से एस सी ई आर टी को सौंप देता है। ठीक है, जो स्टेट काउंसिल एजुकेशन है ना, तो यहाँ पर जो है दोस्तों पूरी तरीके से उसे सौंप देता है। तो उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आगे की आगे की जो प्रोसेस है ना वो पूरी तरीके से एस सी ई आर टी के ऊपर डिपेंड करता है। अब दोस्तों जो एस सी ई आर टी है, स्टेट काउंसिल ईच जो एजुकेशन रिसर्च जो है इंस्टीट्यूट, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, वहाँ पर दोस्तों राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद जिसको हिंदी में जाना जाता है, इन्हीं के द्वारा जो है आगे की प्रक्रिया जो है अपनाई जाती है। इन्हीं के द्वारा ही जो है counseling की प्रक्रिया कराई जाती है और इसका पूरा डेटाबेस समय समय पर इसके ऑफिशियल वेबसाइट, ठीक है, जो है दोस्तों S C R T dot C G dot G O V dot in पर, यहाँ पर जो है दोस्तों निश्चित जो है आप जो है लगातार इस पर जो है अनुकरण करते रहिए, क्योंकि इसी सारी जानकारी आपको यहीं पास देखने को मिलेगा। आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड में नीचे में जो बॉक्स है, आपको यहीं पास डीएलएड बीएड का जो ऑनलाइन counseling की सारी जानकारी देखने को मिलेगा। अब देखिए बात कर लेते हैं इसके प्रोसेस के बारे में। तो इसके प्रोसेस है दोस्तों, इसमें जो भर्ती की प्रक्रिया जो होती है वो तीन चरणों में जो है counseling की प्रक्रिया कराई जाती है। ठीक है, पहला स्टेप में क्या होता है, जिसमें जो है दोस्तों पहला कैंडिडेट अर्थात जिनका रैंक आया है उस आधार पर जो है counseling प्रक्रिया के लिए डेट जो है डिसाइड कर दिया जाता है और पूरा टाइम शेड्यूल जो है दोस्तों एस सी ई आर टी की ओर से जारी होगा। ठीक है, जहां पास निश्चित तारीख के अंदर जो है आपको ऑनलाइन counseling फॉर्म भरना है। ऑनलाइन counseling फॉर्म क्या होता है, जिसमें आप फॉर्म फिलअप करेंगे, ठीक है, किस आधार पर करेंगे, अपने व्यापम का जो रैंक मिला हुआ है, नंबर मिला हुआ है, कैटेगरी रैंक मिला है, अगर आप फीमेल हैं तो फीमेल कैटेगरी रैंक मिला होगा और फीमेल का जो है दोस्तों ओवरऑल रैंक मिला होगा। उस आधार पर दोस्तों आप अपना अनुमान लग, लगा सकते हैं, अपने निकटतम जो कॉलेज है वहाँ पास के जा कर के आपको वहीं एडमिशन मिले। तो आपके लिए दोस्तों पूरी तरीके से डीएड और बीएड के लिए दोस्तों पूरी तरीके से एससीईआरटी जो है कॉलेज अलॉटमेंट, अर्थात कौन-कौन से कॉलेज में डीएड होता है, कौन-कौन से कॉलेज में बीएड होता है, उसका पूरा लिस्ट जो है तैयार कर चुका है। उसको लिस्ट जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में लाने वाला हूं, तो आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो वहीं पास से दोस्तों पूरी तरीके से जाने के पश्चात आप जो है अपना कॉलेज जो है प्रेफरेंस सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है, कि मुझे ये, ये वाला कॉलेज पहले नंबर पर चाहिए, अगर वहाँ नहीं मिलता है, सीट वहाँ फुल हो जाती है तो मुझे दूसरा नंबर का कॉलेज मिलना चाहिए, और ये नहीं मिलता है तो दोस्तों मुझे तीसरा नंबर का ये अमुक कॉलेज मिलना चाहिए, या फिर तीसरे नंबर पर भी अगर मुझे अलॉट नहीं होता है तो चौथे नंबर का जो कॉलेज है मुझे अलॉट होना चाहिए, या फिर पाँचवें नंबर का ये कॉलेज मुझे अलॉट होना चाहिए। तो दोस्तों यही प्रेफरेंस भरने का जो तरीका है ना, यही क्या कहलाता है, counseling प्रक्रिया कहलाती है। अब दोस्तों ये जो counseling प्रक्रिया आपने भर दिया, अब एससीईआरटी को पता चल चुका है दोस्तों कि आपका रैंक इतना है, ठीक है, और आप जो है अब इस अमुक कॉलेज को चुने हुए। दोस्तों मैं जो बता रहा हूँ ये डीएड और बीएड दोनों के लिए काम आने वाला है, ठीक है। आपने सेलेक्ट कर लिया पहले कॉलेज को, अगर आपका नाम नहीं आता है दूसरे में आएगा, दूसरे में नहीं आया तीसरे में आएगा, तीसरे में नहीं आया चौथा में आया, चौथे में नहीं आया तो पाँचवें नंबर के कॉलेज में आएगा। अगर दोस्तों अगर आपका रैंक बहुत ज़्यादा है, आपने जो है नंबर कम स्कोर किया है, तो कहीं ना कहीं अगर पाँचों कॉलेज में नहीं आता है तो आपको नेक्स्ट counseling कराना पड़ेगा, ठीक है, पहले counseling में आपका नहीं आया। तो देखिए अगर आपको इन पाँचों कॉलेज में से अगर किसी भी कॉलेज में अगर आपका आता है तो आपका जो आपने counseling कहाँ से कराया है दोस्तों, इसी में से किया है ना, एससीईआरटी। तो एससीईआरटी का जो आईडी पासवर्ड के थ्रू आप चेक कीजिए कि आपका जो है अलॉटमेंट कहाँ आया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पास ऊपर में एक और नया स्टेटस आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पास जो है अपना लिस्ट देख सकते हैं किसी भी कॉलेज का, ठीक है। तो वहाँ से आप जो है अपना अलॉटमेंट जो है वहाँ से प्रिंट आउट निकालवा लीजिए। उसके बाद दोस्तों आप जो है जैसे निकालोगे तो वहाँ पास आपको पता होगा कि जो है प्रक्रिया जो है दोस्तों आगे है ना। उसके पहले क्या होगा, जैसे अलॉटमेंट आने से पहले क्या होगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक एक बार और किया जाएगा, ठीक है। जैसे आपका अमुक, जैसे मान लीजिए आपका दूसरा नंबर का कॉलेज सेलेक्ट होना है, तो जैसे ही आप जो है ऑनलाइन counseling कराएंगे तो counseling कराने के पश्चात जो है एससीईआरटी की ओर से विभागीय counseling कैंप जो कैंप है उसको आयोजित किया जाएगा। पूरा शेड्यूल जो है दोस्तों एससीईआरटी की ओर से होगा, जहां पर जो है अपना जो है पूरी तरीके से डॉक्यूमेंट ले करके, ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स को ले करके आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा कि आप जो है पूरी तरीके से जो एससीईआरटी का जो गाइडलाइन है उसी तरीके से आप फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। जैसे क्या होना चाहिए, मिनिमम एज जो है कितना होना चाहिए उस पर डिपेंड करता है, और साथ ही साथ जो है सारी योग्यताएं आप जो है छत्तीसगढ़ के निवासी हैं कि नहीं हैं, इन सब को क्या हो किया जाता है दोस्तों, देखा जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ जो है दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ, इन सब चीज़ों को क्या करके देखा जाता है, मैच करके देखा जाता है, ठीक है, कि वाकई में आपने ऑनलाइन counseling कराया है वो पूरी तरीके से ओरिजिनल सर्टिफिकेट से मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसके बाद दोस्तों कुछ दिनों के पश्चात जो अलॉटमेंट जो आता है ना, ये वाला जो मैंने बताया प्रेफरेंस वन टू थ्री फोर, ये आ जाता है। उसके बाद अगर मान लीजिए दूस-, दूसरा कॉलेज चुने हैं, दूसरा नंबर का, जो कि क्या है कोई गवर्नमेंट कॉलेज है या निजी कॉलेज जो भी है, ठीक है, रायपुर में आया आपका नाम, तो आप क्या करोगे, जो आपका अलॉटमेंट आया है उसका प्रिंट आउट निकाल करके जितने भी डॉक्यूमेंट्स लगेगा ना उस अलॉटमेंट में दिया रहेगा, ठीक है। जैसे क्या हो गया आपका दसवीं का, बारहवीं का, जाति का, निवास का, और क्या हो जाएगा कुछ फोटोज़ भी लगेगा।
और कुछ फीस के साथ जो है आप वहाँ पास निश्चित तिथि में जो एस सी की ओर से डेट जारी किया जाएगा उसमें उस कॉलेज में जाइए। कॉलेज के पास भी लिस्ट पहुँच जाया रहता है कि इन इन व्यक्तियों का जो है यहाँ पास एडमिशन के लिए नाम आया हुआ है, तो वहाँ पास जाइए, आप जो है पूरी तरीके से एडमिशन हो जाइए, ठीक है। तो यही है दोस्तों प्रक्रिया पहले नंबर का प्रोसेस की। इसके लिए दोस्तों पूरी तरीके से आ, कुछ टाइम ड्यूरेशन दिया जाता है, कुछ दिनों की आ, जो है मोहलत दी जाती है जिसमें स्टूडेंट को वहाँ जा कर के एडमिशन लेना होता है। अगर वहाँ पास एडमिशन नहीं लेते हैं, ठीक है, तो क्या होता है दोस्तों, वो जो सीट है वो पूरी तरीके से दूसरे को अलॉट के मतलब जो डेट उस सीट को है ना पूरी तरीके से खाली हो जाता है और जो है पूरी प्रक्रिया जो है फिर से स्टार्ट की जाती है, जिसको कहा जाता है द्वितीय चरण का counseling. तो द्वितीय चरण के counseling में फिर से स्टूडेंट क्या करते हैं, ऑनलाइन तरीके से अपना प्रेफरेंस जो है भरते हैं, मुझे ये कॉलेज चाहिए, मुझे ये कॉलेज चाहिए, मुझे ये कॉलेज, मुझे ये कॉलेज, ठीक है। तो इस तरीके से क्रम फिर से भरते हैं। तो आपको मैं ये चीज़ बता दूं दोस्तों, जो पहला counseling होता है उसमें कॉलेज जो है लगभग 80 से बयासी परसेंट जो है दोस्तों कॉलेज जो है पूर्ण सीट जो है भर गया होता है, ठीक है। उसी तरीके से जो बचा बचा हुआ सीट है उसके लिए द्वितीय counseling कराया जाता है। ये द्वितीय counseling में फिर से स्टूडेंट फॉर्म भरते हैं, फिर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराते हैं, फिर जो है जगह अलॉट होता है जो कॉलेज, वहाँ कॉलेज में जा कर के एडमिशन लेते हैं, वहाँ फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फीस वीस होकर के रसीद वसीद जो है पूरा प्रोसेस किया जाता है कॉलेज की ओर से, ठीक है। ये सब प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद पश्चात जो है दोस्तों फिर सीट अगर बचता है वहाँ पास कॉलेज में तो उसके लिए दोस्तों फिर से तीसरा चरण का counseling कराया जाता है। तो तीसरे चरण में भी यही प्रक्रिया पूरा होता है। अगर तीनों प्रक्रिया कंप्लीट होने के पश्चात किसी कॉलेज में कोई रिक्त सीट बच जाता है, अब बता दूं पहला में तो दोस्तों आपका 80 से बयासी परसेंट सीट फुल हो जाता है, दूसरे चरण में दोस्तों आपका 95 से 96 जो परसेंट है ना दोस्तों ये जो है फुल हो जाता है। बचा हुआ छः से बचा है दोस्तों चार से पाँच परसेंट जो है ना वो तीसरा counseling में कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद भी एक दो सीट बची रहती है दोस्तों, है ना। तो इनके लिए दोस्तों आप पता करते रहिए कि लास्ट जो counseling है उन पर भी क्या सीट बचा हुआ है। उसके बाद जो लास्ट counseling होता है जिसको कहा जाता है फोर्थ counseling, जो होता है फेस टू फेस, जी ठीक ठीक है, जिसमें क्या होता है एफ टी एफ कहा जाता है, जिसको सामान्य भाषा में F T F face to face, ठीक है। तो एफ टी एफ जो फेस टू फेस है इसमें जो है आप डायरेक्ट वहाँ जाइए, कहाँ, एस सी आर टी में, और वहाँ से दोस्तों आप जो है पूरी तरीके से फेस टू फेस counseling कराना होगा। वहीं पास जाकर के आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, अगर वहाँ सीट है तो वहाँ पास आपको अलॉट कर दिया जाएगा। तो ये थी प्रक्रिया दोस्तों पूरी तरीके से सीट जो है आवंटन करने की प्रक्रिया, जिसको कहा जाता है counseling प्रक्रिया। और ये किसके द्वारा कराया जाता है, एस सी आर टी की ओर से कराया जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी प्रक्रिया जो है समझ आ चुकी होगी और बहुत ही जल्द दोस्तों एस सी आर टी की ओर से जो है ये पूरा डेट जो है शेड्यूल जो है तैयार किया जाएगा। हो सकता है दोस्तों कि ये जो है कोरोना काल के चक्कर में जो है पहला counseling का ही डेट जो है पहले डिसाइड कर दिया जाए। पहले जो क्या होता था, पहला counseling, दूसरा counseling, तीसरा counseling का जो चरण है ना पूरा का डेट शेड्यूल एक साथ ही जारी कर दिया जाता था। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, आप जो है शायद एक ही counseling के लिए पहले डेट जो है निर्धारित कर दें, उसके बाद जो है दूसरा counseling के लिए डेट निर्धारित करें। तो ये थी जानकारी। जानकारी कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि एडमिशन फ़ीस कितना लगेगा और साथ ही साथ अगर आप ईयर वाइज कर रहे हैं, है ना, जैसे आपने डीएलएड किया है तो डीएलएड के लिए दोस्तों एक वर्षीय पाठ्यक्रम है तो उसके लिए फ़ीस कितना लगेगा। अगर आप बीएड कर रहे हैं तो दोस्तों उसके लिए जो है आपको एक साल में दो मतलब दो सेमेस्टर दिलाना होगा, तो एक सेमेस्टर में कितना लगेगा और दो साल का फ़ीस कितना लग सकता है, ठीक है। इसमें मैं निजी और प्राइवेट जो है दोस्तों अर्थात जो शासकीय है और निजी है, इन दोनों तरीके के कॉलेज के बारे में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा, ठीक है। और दोस्तों पूरी तरीके से जो है कॉलेज का लिस्ट जो है अलॉट हो चुका है, इसके बारे में मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। और वीडियो अच्छा लगा हो ज़रूर लाइक कर दीजिए और कोई सवाल है या कोई संशय की स्थिति है तो दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर देखीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में। और उससे पहले जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।